सो, आज हम अपनी क्लास में क्लास 10th का Chapter 11 the human eye and colourful world करेंगे। आज का हमारा टॉपिक है defects of human eye, defects of vision, human eye and their corrections. So हमें पता है हमारे आई के कितने डिफेक्ट्स हैं, हमारे विजन के कितने डिफेक्ट हैं। तीन डिफेक्ट्स हैं हमारे। फर्स्ट क्या है हमारा myopia, सेकंड क्या है हमारा hypermetropia, hypermetropia and the third one is presbyopia. हमारा थर्ड डिफेक्ट क्या है हमारी ह्यूमन आई का, प्रेसबायोपिया। सो, अभी हम अपनी क्लास में क्या करेंगे, जो हमारे सारे ह्यूमन आई के डिफेक्ट्स हैं, myopia, हाइपरमेट्रोपिया, प्रेसबायोपिया, ये हमारे जो डिफेक्ट्स हैं वो अराइज कैसे हुए, arising of the defects, and ये हमारे जो डिफेक्ट्स है ये करेक्ट कैसे होंगे, correction of the defects of human eye. So जो हमारे ह्यूमन आई है वो कितने डिफेक्ट्स हैं हमारे ह्यूमन आई के, myopia, हाइपरमेट्रोपिया एंड प्रेसबायोपिया। अभी हम एक एक करके इन पे आते हैं। सबसे पहले करते हैं myopia. सो, सबसे फर्स्ट डिफेक्ट जो है हमारे ह्यूमन आई का वो क्या है हमारा myopia. myopia को हम क्या बोलते हैं, नियर साइटेडनेस भी बोलते हैं, नियर साइटेडनेस। हम myopia को नियर साइटेडनेस क्यों बोलते हैं, बिकॉज myopia के केस के अंदर क्या होता है, जो पर्सन है उसको नियर बाय ऑब्जेक्ट क्लियरली दिखता है, near by object can see clearly but can not see far object clearly and distinctly.
see far object. जो हमारा दूर का जो ऑब्जेक्ट है, फार ऑब्जेक्ट जो है, उस ऑब्जेक्ट को क्लियरली नहीं देख पाते एंड डिस्टिंक्टली। डिस्टिंक्टली डिस्टिंक्टली मतलब होता है कि हमारे जो ऑब्जेक्ट है उसके डिस्टिंक्ट पार्ट्स, हर एक पार्ट क्लियरली दिखाई देना। सो, जो myopia है, myopia को हम क्या बोलते हैं? नियर साइटेडनेस बोलते हैं। नियर साइटेडनेस इस विजन को इसलिए बोलते हैं, इस डिफेक्ट को इसलिए बोलते हैं बिकॉज कोई भी पर्सन है, that person can see nearby object. Nearby का मतलब है जो हमारे पास का ऑब्जेक्ट है उसको it can see clearly, they can see clearly but can not see the far object clearly and distinctly. जो हमारे दूर का ऑब्जेक्ट है उसको ना तो क्लियरली देख पाते और ना ही उसको डिस्टिंक्टली दे, देख पाते हैं। That is why myopia is known as near sightedness. Hmm so जो हमारा myopia है इस केस के अंदर क्या होता है, जो पर्सन है उसका जो डिफेक्ट है उसको पास का दिखाई देता है। myopia है तो उसको पास का क्लियरली दिखाई देगा, बट जो उसका फार ऑब्जेक्ट है, दूर का ऑब्जेक्ट उसको क्लियरली नहीं दिखाई देगा because a person with this defect has far point nearer than infinity. उसका जो फार पॉइंट है वो क्या बन जाता है हमारा इन्फिनिटी। हमारी जो इमेज है वो कहाँ पे बनती है? इन फ्रंट ऑफ रेटिना। उसी की वजह से अगर हमारे रेटिना पे इमेज बनेगी तो हमें पास का ऑब्जेक्ट तो क्लियर दिखेगा बट हमें दूर का ऑब्जेक्ट क्लियर नहीं दिखेगा। उसके बाद आते हैं हमारा ये जो डिफेक्ट है ये अराइज कैसे हुआ और कैसे हम इसको, इस डिफेक्ट को करेक्ट कर सकते हैं। सो करेक्शन ऑफ myopia. अब जो हमारा डिफेक्ट है myopia, नियर साइटेडनेस जिसको हम बोलते हैं, नियर साइटेडनेस इसीलिए बोलते हैं बिकॉज हमें जो इमेज है वो पास की दिखाई देती है, ऑब्जेक्ट हमें पास का दिखाई देता है बट हमें दूर का ऑब्जेक्ट क्लियरली और डिस्टिंक्टली नहीं दिखाई देता। सो, ये जो डिफेक्ट है हमारा अराइज हुआ कैसे, अराइजन ऑफ डिफेक्ट कैसे आता है हमारा। सबसे पहले जो हमारी कर्वेचर है आई लेंस का वो क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। सो, सबसे फर्स्ट है हमारा arising of defect, excessive curvature of eye lens. जो हमारा आई लेंस है वो क्या हो जाता है, उसका कर्वेचर एक्सेसिव हो जाता है। उसके बाद आता है हमारा एलोंगेशन ऑफ आई बॉल। ये जो डिफेक्ट है myopia, ये अराइज कैसे होता है, excessive curvature of eye lens and the elongation of eye ball. उसके बाद जो ये डिफेक्ट है जो myopia, ये हम करेक्ट कैसे कर सकते हैं, बाय यूजिंग कॉनकेव लेंस। हम कॉनकेव लेंस यूज करके ये जो डिफेक्ट है इसको करेक्ट कर सकते हैं बाय सुटेबल पावर। जो हमारी आई की जो सुटेबल पावर है उसके अकॉर्डिंगली हम कनकेव लेंस से ये जो डिफेक्ट है ये क्या कर सकते हैं, हम करेक्ट कर सकते हैं, correction of defect by using concave lens. उसके बाद हम इमेज देखते हैं हमारी आई पे कैसे बनती है myopia के केस के अंदर और नॉर्मल आई के केस के अंदर। अब देखो जैसे ये हमारा रेटिना है, हमें पता है कि जो हमारी इमेज है वो किस पे फॉर्म होती है, रेटिना के ऊपर। हमारी जो इमेज है वो ऑब्जेक्ट की कहाँ पे बनती है, इमेज फॉर्म्ड कहाँ पे होती है हमारी रेटिना के ऊपर। ये हमारा रेटिना है, सो ये ऑब्जेक्ट है हमारा। सो अगर हम किसी भी एक मायोपिक जो आई है, मायोपिक आई अगर किसी भी ऑब्जेक्ट को देखेगी तो अगर उसकी इमेज फॉर्म्ड हो रही है हमारे रेटिना के ऊपर, इट मीन्स वो उसका फार पॉइंट है। It is a far point of myopic eye. Far point मतलब क्योंकि हमें नियर बाय ऑब्जेक्ट क्लियरली नहीं दिखाई देता, बट हमें फार ऑब्जेक्ट जो है, सॉरी, uh, जो हमारा नियर बाय ऑब्जेक्ट है हमें क्लियर दिखाई देता है, बट जो हमारा फार ऑब्जेक्ट है वो हमें क्लियरली और डिस्टिंक्टली नहीं दिखाई देता एक मायोपिक आई के अंदर। सो, जो हमारी इमेज है a far point of myopic eye की हमारी इमेज कहाँ पे बनेगी, myopia की वो बनेगी हमारे रेटिना के ऊपर। उसके बाद हम करते हैं जो हमारी मायोपिक आई है उसमें रेटिना पे बनती है या इन फ्रंट ऑफ रेटिना। हमें पता है जो हमारी रेटिना, जो हमारी इमेज है वो कहाँ पे बनती है, हमारी रेटिना के ऊपर। इमेज हमारी कहाँ पे फॉर्म होती है, रेटिना। बट जो हमारा myopia का केस है उस केस के अंदर जो हमारी इमेज है वो कहाँ पे बनती है, in front of retina. Retina के फ्रंट पे हमारी जो इमेज है उसकी फॉर्मेशन होती है हमारी myopia के केस के अंदर। रेटिना पे इमेज नहीं बनती है हमारी, वो रेटिना के फ्रंट पे इमेज बनती है। अब जैसे ही हमारी मायोपिक आई है तो मायोपिक आई है तो इमेज हमारी कहाँ पे बनेगी, इन फ्रंट ऑफ रेटिना। हमारी नॉर्मल आई में हमारी जो इमेज है वो कहाँ पे बनती थी, हमारी रेटिना के ऊपर हमारी इमेज फॉर्म होती थी, image formed on retina. But ये हमारी कौन सी आई है, हमारी मायोपिक आई है, तो इसके अंदर हमारी जो इमेज है ये कहाँ पे बनेगी, इमेज इस जगह बनेगी, यहाँ पे। ये क्या है हमारा इन फ्रंट ऑफ रेटिना, हमारी जो इमेज है वो कहाँ पे बनेगी, हमारी रेटिना के ऊपर हमारी इमेज बनेगी, रेटिना के फ्रंट पे बनेगी अगर वो मायोपिक आई है। अगर हमारी नॉर्मल आई है तो हमारी इमेज कहाँ पे फॉर्म्ड होगी, हमारी रेटिना के ऊपर फॉर्म होगी, पर ये हमारे रेटिना से आगे हमारी जो इमेज है वो बन रही है यहाँ पे, तो ये रेटिना के आगे हमारी इमेज बन रही है। सो ये हमारी कौन सी आई है, मायोपिक आई है, जिसके अंदर हम नियर बाय ऑब्जेक्ट क्लियरली देख पाते हैं, बट हमारा जो फार ऑब्जेक्ट है हमारा उसको हम क्लियरली नहीं देख पाते। ओके, अब इसके करेक्शंस पे आते हैं। हमारी जो मायोपिक आई है उसके करेक्शंस। सो, अभी हमारी जो मायोपिक आई है उसके करेक्शंस करते हैं। सो, अगर हम मायोपिक आई के करेक्शन करते हैं, अगर हम सूटेबल लेंस का कनकेव लेंस यूज करते हैं, ये हमारा कनकेव लेंस है। अगर हमें myopia है तो हम कौन सा लेंस यूज करेंगे, कनकेव लेंस यूज करेंगे विद द सूटेबल पावर। तो जो हमारी इमेज रेटिना के फ्रंट पे बनती थी वो हमारी इमेज कहाँ बनेगी, रेटिना के ऊपर हमारी इमेज फॉर्म्ड होगी by using concave lens of suitable power. So आज की क्लास में इतना ही। अपनी नेक्स्ट वीडियो में हम हाइपरमेट्रोपिया के बारे में करेंगे। THANK YOU.